चप्पे चप्पे की खबर बड़ी से बड़ी खबर क्राइम से लेकर राजनीती तक किस नेता ने पांच साल में क्या काम कराया? मिलेगी सबसे पहले हर खबर चेंजिंग फ्यूचर न्यूज पर जो बदलेगा कुझरात के अंदर जो संजीब भड़ी के साथ हो रहा है आज वो ही चीज पुरे देश के अंदर मोदी जी करने में लगे हुए है इसलिए कैसा सविधान दिया ताकि कई हजारों वर्षों तक भी अगर कोई हिटलर आजा इस देश के अंदर तो इस देश पर वो कबजा नहीं कर पाएगा और मोदी जी को और उनकी भाजपा को शरम आनी चाहिए कि मनिपूर में जो नरसनहार हो रहा है उसका कंपैरिजन वो रेप के साथ करते हैं कि अभी तो सिर्फ परिंदे शुमार करना है हम सब जानते हैं किसका शिकार करना है तुम ना आते तो मुलाकात अधूरी होती तुम ना आते तो मुलाकात अधूरी होती बात तो होती मगर बात अधूरी होती शुक्रिया तेरे आने से रौनक तो बड़ी वरना ये महतिले जजबात अधूरी होती यही वो भूमी है बैंगलोर जहाँ पर आज भैतर भारत की बुनियाद हो रहा है और यही पर बैंगलोर के अंदर फिरका परस ताकतों के खिलाफ विपक्षी दलों में इंडिया का जनम हुआ है तो इस बैंगलोर का अपने अपने महतु बढ़ जाता है साथियों हम जिस दौर से गुजर रहे हैं देश में जिस तरीके के हालात हैं मैं मानती हूँ कि हम सब की जिम्मेदारी बनती है कि इस देश के अंदर नफरत की राजनीती को रोकने का हम काम करें आज लगातार देश के अंदर नफरत का बीज बोने का हर रोस प्रियास किया जाता है मैं अभी श्वेता जी को सुन रही थी और मैं अपने साथी को बोल रही थी जो श्वेता जी ने कहा कि गुजरात के अंदर जो संजी भट जी के साथ हो रहा है आज वो ही चीज पुरे देश के अंदर मोदी जी करने में लगे हुए है जब तक तो गुजरात तक मोदी जी सीमित थे तब तक किसी को पता नहीं चल रहा था कि गुजरात के क्या हाल है मीडिया को दबा रखा था वियोरोक्रेसी को दबा रखा था विपक्षी दलो को दबा रखा था फिर जब वो प्रधान मंतरी बने तो उनको लगा कि गुजरात का मॉडल इंडिया के उपर हावी करेंगे लेकिन इंडिया वालों ने दिखा दिया और इंडिया आज जहां पर आकर खड़ा है भाजपा के पास बोलने के लिए कुछ नहीं है अगर आँख से आँख दिखा कर इस देश के अंदर कोई बीजे पीसे या मोदी जी से सवाल कर रहा है तो सिर्फ और सिर्फ हमारे नेता राहूल गांदी कर रहे हैं हमारे पूर्वजों ने पंडित नहरू जी ने महात्मा गांदी जी ने सरदार पटेल जी ने हमारे पूर्वजों ने इस देश को लोकतंत्र बनाया और इसलिए बनाया और इसलिए कैसा सविधान दिया ताकि कई हजारों वर्षों तक भी अगर कोई हिटलर आ जाए इस देश के अंदर तो इस देश पर वो कबजा नहीं कर पाएगा यह सविधान की ताकत है आज देश का जो महाल है हमारे युवा बेरोजगार है महंगाई की मार है और देश में लगातार महिलाओं के उपर हो रहा ही अत्याचार है मनीपूर के अंदर जो हो रहा है वो समान्य नहीं है और मोदी जी को और उनकी भाजपा को शरम आनी चाहिए कि मनीपुर में जो नर्सनहार हो रहा है उसका comparison वो रेप के साथ करते है आज हमारी बहनों के साथ, बेटियों के साथ जो मनीपुर में हुआ, जो द्रिश्य सामने आया विश्व भर में पूरे विश्व में भारत के नाम पर चोड़ पहुंची है लेकिन उस पर बोलने की बजाए प्रधान मंत्री जी के पास हर बात पर बोलने का समय है मनीपुर में जाने का समय नहीं है लेकिन राजिस्तान में आने का समय है राजिस्तान के अंदर चुनाव है अभी कल फेर आने वाले है प्रधान मंत्री जी के पास राजिस्तान जाने का समय है लेकिन मनिपुर में जाने का समय नहीं है ये बेहदी शर्मनाग है और वो हमेशा कहते हैं मैं आप साथियों को बता देना चाहूं और हमें घबराने की जरुवत नहीं है हमें उनसे सवाल करते रहना होगा इनकी जो IT टीम लगी हुई है कि राजिस्तान में हो रहा है राजिस्तान में हो रहा है राजिस्तान में और मनिपुर में और बीजेपी शासित राज्यों में जो बेटियों के साथ हो रहा उसका अंतराज बताना बहुत जरूरी है भाजपा शास्त राज्यों में बेटीयों को कलंकित किया जाता है पीडिताओं को बदनाम किया जाता है लेकिन कॉंग्रिस शास्त राज्यों में ऐसा कभी सरकार नहीं करती है हात्रस में जो हुआ institutional killing कहते हैं उसको कढ़वा में जो हुआ उन्नाव में जो हुआ इन सब हाथसों में भाजपा सरकार पीडिता को नहीं बलकि बलतकारी को बचाने में लग जाती है लेकिन राज़स्तान या ने किसी भी कॉंग्रेस शासित राज़े में ऐसा नहीं होता है हम बेटियों के साथ खड़े हैं हम बेटियों की इज़त का मान और समान करते हैं लेकिन आज जो हालात हैं बेटियों के इस देश के अंदर शायद इस देश के अंदर और खासकर भाजपा सरकार का जो राज़े है उसके अंदर बेटी का जनम होना बेटी होना पाप है और अगर आप दलित की बेटी है या दिवासी की बेटी है तो वो महापाप है ये हाला बीजेपी ने अपने राज्यों में बेटियों के कर दिये आज समय आवाज दे रहा है आज आवान की जरुवत है हम रोजगार की बात कर रहे हैं दो करोडोकरियां तो नहीं आई पंद्रा लाग भी खाते में नहीं आए ये सब तो आया नहीं लेकिन 87,000 लोगों ने इस जून तक इस साल के इस जून तक 87,000 लोगों ने भारत की नागरिक्ता छोड़ दी 13,500 लख पतियों ने भारत की नागरिक्ता छोड़ दी सधारन वर्ग भी जा रहा है देश के बाहर अमीर भी जा रहा है देश के बाहर क्योंकि देश की आर्थिक स्थिती पर चोट पहुँच रही है और मोदी जी के पास रहा देने का कोई काम नहीं है आज है जरूरी है कि हम इन सब सवालों से उनको घेरने का काम करें हमें इन जैसों से घबराने की जरूरत नहीं है इन जैसों से हमें घबराने की जरूरत नहीं है पांच साल पहले मध्यपरदेश में भी हमारी सरकार आई थी लेकिन भाजपा का जो चाल चरितर चहरा है उन लेकिन करनाटका का जो इस बार का मैंडेट है उसने एक तमाचा मारा है भाचपा के लोगों के उपर और इस विभाजनकारी राजनीती के खिलाफ इस देश के अंदर ये होने नहीं देंगे और यूद कॉंग्रेस के मेरे साथ ही आप सब ये नहीं होने देंगे अगर जेल भ कॉंग्रेस के साथियों में चल रहे हैं जो रोज कोटों की सुनवाई के लिए जाते हैं ये कहां ये किसकी अंदर ये जोश होता है ये समाने जोश नहीं है ये देश को बचाने की नियत है हम चाहते हैं कि समाच के अंदर ये बटवारा खतम हो और हम देश को एक साथ रख कर एक जुट करकर आगे बढ़ने का काम करें और 2024 के अंदर इंडिया के नेत्रुत में इंडिया के अंदर एक सरकार बनने जाए जो भाजपा का मूँ तोर जवाब बनकर निकले इनी शब्दों के साथ मैं आप सब लोगों का बहुत-बहुत धनेवाद करती हूं और अंत में एक पंक्ति कहूंगी कि अभी तो सिर्फ परिंदे शुमार करना है अभी तो सिर्फ परिंदे शुमार करना है हम सब जानते हैं किसका शिकार करना है अभी तो सिर्फ परिंदे शुमार करना है हम सब जानते हैं किसका शिकार करना है बड़ा गुरूर है दरिया तुझे अप करता समान